कि दोस्तों नमस्कार मैं सुबास्पनमबर आपको बताऊंगा पाइप लाइन शोग हो जाए तो उसे कैसे को ने यह अमारी यहां पर लाइट्रिंग की टैप थी यह उतार दी यहां पर निंपल लगा गए और मोटर खाउट पाइप लगा दे मोटर लगा ले और दो वाल्टी पाणी डाल दे और मोटर को चल्लू कर दे आके जितना भी गंदाना हो आज आए और ठाप उस्ती रए लाइन इसमें पाणी आगी गिए और यह लाइन बलोप हो चुदी इसको आम कि देखना दोस्तों यहाथ इंची निप लगा के पाइप लगा दी यह आउट लेट है कले वाड़ा वो सफेज वाड़ा इनलेट पाइप है ऐसे दो बालती पाणी की बढ़ने पाणी बढ़ने के बाद में मोटर चला दे और एक किक टैप खोलते रहें ताकि सारा पाइप का गंद साफ हो जाए और पाइप अच्छी तरह से प्रेक्षर आगए अब इसमें पाणी नहीं आ रहे है दो बालती पर पाणी की मारे हैं सारी लाइन साफ हो जाएगी तो इसके अंदर पाणी आ जाएगा ये पाईप मिटी लगके जंग लगके बंद हो चुकी है ये बालती दाती पाणी है ओ ये गंद पाई इस बिल्कुल बंद होगी जागा ये अब ये मोटर से पाई स्कोब हो रहा हो तो मोटर से एजे पाई से लगागे साथ कर लें ताकि पाई बच्छी तरह साथ हो जाए और पाणी का प्रेसर अच्छा रह जाए पहले जितना प्रेसर बन जाएगा वापिस कुई है टेशना दोस्तों ये पाई बना ये साफ किया है अ थोड़ी मार कर थे देखो सारा का सारा गन निंगार दिया कि यह वाल है यहां से पूरा का पूरा जंग लाके पाई बंद हो चुक्या था अब यह प्रेश्टर से खोल दिया है कि यह देखना कि यह पाईब खोल चुका है अब टैप के अंदर पानी आ जाएगा जी आई पाईब में जंग लाके बिल्कुल चोग हो चुक्या था अब इसको खोल के छीनिया थोड़ा मार के और इसको अच्छी तरह से साफ कर ले ताकि थारा जंग निकल जाए और पाणी अच्छी तरह आ जाए तो देड़ना विश्टेर के अंदर पानी आ चुक्या है यह पाई खुल गए है मेरी वीडियो पसंद आई हो शेर लाइक और सस्क्राइब जरूर करना कर दो स्क्राइब जरूर